तो गाइस ये ना कुकर का ढक्कन है। क्या होता है कि जब हम दाल उबालते हैं या आलू उबालते हैं कभी कभी तो ऐसा होता है कि हमें ज़्यादा कुकर में आलू उबालने पड़ते हैं या भरकर कुकर हमें दाल बनानी पड़ती है तो वो निकलना चालू कर देती है, पानी निकलना चालू। तो आपको क्या करना है, आप ब्रश से ना सरसों का तेल ले लीजिए और इस तरीके से ऊपर वाले पॉइंट पर, नीचे वाले पॉइंट पर अच्छे तरीके से आपको लगाना है। और इस तरीके से आप, जैसे मैं दिखा रही हूँ ना आपको, तो इस तरीके से आप रबड़ के चारों तरफ भी तेल को इस तरीके से आप लगा दें। इससे क्या फ़ायदा होगा कि जब हम दाल बनाएंगे या आलू उबालेंगे ना, तो वो हमारा पानी जो है उसका नहीं निकलेगा और ना ही कोई परेशानी होगी उबालने में हमें। ये देखिए थोड़ा तेल इधर उधर हो रहा था तो मैंने उंगली की सहायता से इस पॉइंट पे लगा दिया है। इस तरीके से ना आप लगाएंगे तो बहुत ही सही तरीके से काम होगा। दूसरा है कि हमारा कभी चक्कू ऐसा हो जाता है कि ना धार तेज़ नहीं होती और हम वो सब्जी वगैरह नहीं काट पाते, तो आपको क्या करना है, कप के ऊपर ना इस तरीके से रगड़ते रहें। कम से कम चार पाँच मिनट तक आपको इस प्रक्रिया को चालू रखना है। इससे देखेंगे ना आपके हमारे चाकू की धार जो है तेज़ हो जाएगी और बहुत ही ईजी तरीके से हम सब्जियों को या फलों को आराम से काट सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए ये आलू है, मैंने इसको काटा है। देखो काफ़ी हद तक मेरे इस चाकू की धार जो है तेज़ हो गई है। आप इसी तरीके से तीन चार मिनट तक आप कप के ऊपर इसको रगड़ेंगे तो ये चाकू तेज हो जाएगा। ये देखिए तीसरी अगले हैक से फ्रेंड्स मेरी, कभी हम प्याज काटते हैं तो हमारे हाथों में ना बदबू सी हो जाती है और चाकू पे भी बहुत देर तक जो है स्मेल हमारे हाथों की नहीं जाती। लहसुन काटे या प्याज काटे तो बहुत हमारे बदबू हाथों में आनी चालू हो जाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से आलू को काट लें और काटने के बाद आप अपने हाथों पे इस तरीके से रगड़ लें। आगे पीछे सब तरफ आपको इस तरीके से आलू को रगड़ना है। तो आप देखेंगे ना एक तरीके से मैजिक हो जाएगा। आप चक्कू पे भी इस तरीके से रगड़ सकते हैं और एक तरीके का ऐसा मैजिक हो जाएगा कि जैसे आपके हाथों में बिल्कुल भी बदबू रही नहीं, यानी आपकी प्याज काटी या लहसुन काटी है या नहीं काटी आपको ये पता ही नहीं पड़ेगा। बहुत ही अच्छी तरीके से इसकी बदबू हाथों में रगड़ने से चली जाएगी। अगली हैक से फ्रेंड्स मेरी इस तरीके की टाइट जीन्स या लेगिंग को लेकर है। क्या होता है कि कभी-कभी इतनी टाइट जीन्स या लेगिंग होती है जो कि हमारे पैर में पहनने में ना ये ऊपर चढ़ाने में हमें बहुत ही दिक्कत और परेशानी हो जाती है। कभी-कभी तो हम इतने दुखी हो जाते हैं कि इसको किस तरीके से ऊपर की तरफ हम खींचें। तो आपको क्या करना है, आप एक पैर में ना इस तरीके से पिन्नी पहन लें, कोई भी पॉलीथीन ले लें और इस तरीके से गांठ मार लें। गांठ मारने के बाद अब आप देखेंगे कि जब भी आप कोई भी टाइट जीन्स हो इस या लेगिंग हो तो इस तरीके से आप पहनेंगे ना तो आपकी बहुत ही ईजी तरीके से जीन्स और पैंट आपकी ऊपर की तरफ हो जाएगी। क्या होता है, आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें।